दोस्तों, यूनाइटेड नेशंस कितना दोगला और पक्षपाती संगठन है, आप स्वयं देख लीजिए। Israel ने जैसे ही आदेश जारी किया कि साहब उत्तरी गाजा पट्टी खाली कर दो, बिलबिलाने लगा है यूनाइटेड नेशंस। उनका कहना है कि ये तो बेहद बुरा घटनाक्रम है, Israel की जितनी निंदा की जाए उतनी कम है, ये संभव नहीं हो सकता। जबकि यूनाइटेड नेशंस आज Israel को गालियां दे रहा है, लेकिन इन्होंने आज तक एक भी बार नहीं कहा कि भैया जो Israel के नागरिकों को हमास ने बंदी बनाया है उनको रिहा कब किया जा रहा है। मतलब Israel की जो वाजिब मांग है उसको पूरा करने के बारे में भाई साहब कोई नहीं बोल रहा है। उल्टा Israel से अपेक्षा की जा रही है कि वो मानव अधिकारों का पालन करें। अरे भैया जी, आप जो ये नॉर्दर्न गाजा पट्टी को खाली नहीं करने दे रहे हो, यही तो आपकी साजिश है। आप चाहते हो विक्टिम कार्ड खेलना ताकि शक्तिशाली Israel को भी गाजा पट्टी के आगे सर झुकाने के लिए मजबूर होना पड़े। इसलिए दोस्तों ये जो पूरा घटनाक्रम है वो हमें सीखना होगा कि भैया जी आज आपत्ति यहूदियों पर आई है, कल अगर संकट हिंदुओं के सर पर मंडराया तो ये यूनाइटेड नेशंस, यूएनएससी कोई काम नहीं आएंगे। अरे भैया जी, ये दो कौड़ी की कठपुतलियां हैं जो इस्लामिक देशों के हाथों में नाचती हैं। इसी बैकग्राउंड में दोस्तों आप देख लीजिए, Israel युद्ध लड़ रहा है तो उनके यहाँ मूलभूत चीजों की शॉर्टेज हो गई है। उन्होंने अपने कानूनों को परिवर्तन कर दिया है। मतलब भैया जी इतनी आसान हो गया है Israel को सामान बेचना अब कि आपको ना तो कोई डॉक्यूमेंट दिखाना, ना कोई इंस्पेक्शन होना, सीधा इंपोर्ट कीजिए ताबड़तोड़। हालांकि Israel ने इंपोर्ट के कानून ढीले कर दिए हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि लो क्वालिटी माल Israel भेज दो, ना ना ना, क्वालिटी की अपेक्षा तो जस के तस है। ये कानून में रियायत सिर्फ इसलिए दी गई है ताकि Israel कम से कम समय में ज्यादा से ज्यादा माल को इंपोर्ट करके अपनी जरूरत को पूरा कर सके। अब दोस्तों जरा गौर फरमाइए, Israel में डिमांड है कपड़ों की, सिविलियन प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट्स की, इमरजेंसी ड्रिंकिंग वाटर की, स्टोरेज कंटेनर्स की, रिचार्जेबल बैटरी की। अरे भैया जी ये सारी चीजें भारत में बन सकती हैं। हो सकता है कि एक आध दो चीजें जो ना बनती हों, लेकिन सबसे बड़ी जो उनकी प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट की और कपड़ों की जरूरत है वो तो भारत भाई साहब खड़े खड़े पूरे कर सकता है। इसलिए दोस्तों हम लगातार कह रहे हैं, ये जो आपदा Israel के सर पर आन पड़ी है ये हमारे लिए बहुत सुंदर अवसर है, ना सिर्फ व्यापारिक बल्कि Israel की दोस्ती पर खरा उतरने का। Israel ने हर युद्ध में हमारी मदद करी है, इस युद्ध में हमने भी Israel की सहायता करना चाहिए। वो अपने कानून बदल रहे हैं, हमने सिर्फ अपने सिस्टम को और ज्यादा रिस्पॉन्सिव बनाना है, कंपनियों को प्रोत्साहन देना है। इस समय Israel की हर जरूरत हमारे लिए बेहद महत्वपूर्ण होनी चाहिए। हमारा पूरा विश्वास है कि इस युद्ध के दौरान भारत से Israel को होने वाला एक्सपोर्ट आसमान छुएगा, भारत में बड़े पैमाने पर रोजगार के अवसर पैदा होंगे। और हाँ दोस्तों, Share Market में हमेशा मुनाफा कमाने के लिए आप सीख लीजिए टेक्निकल और फंडामेंटल एनालिसिस की कलाएं। एक बार आप आत्मनिर्भर इन्वेस्टर कोर्स ज्वाइन कर लीजिए, उसके बाद Share Market में आपको घाटा होने का डर समाप्त हो जाएगा, लॉस होने की बात तो छोड़ दीजिए। इसलिए दोस्तों, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, उस पर क्लिक करके अपना पसंदीदा आत्मनिर्भर इन्वेस्टर कोर्स अभी के अभी ज्वाइन कर लीजिएगा।